400 आएंगी, 399 आएंगी, 398 आएंगी या क्या। वो ये बताना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी देश का एजेंडा तय करते हैं जिस पर विपक्ष के लोग आगे बढ़ रहे हैं।
ये फेज भी भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल है और जैसे जैसे पहले फेज से छठे फेज तक स्थिति बदलती जा रही है, वैसे वैसे उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के लिए भारी होता जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी संघर्ष करती हुई दिखाई पड़ रही है।
आज नोटबंदी की बात नहीं करते, आज क्यों नहीं नोटबंदी की बात करते हैं? और आप तो खुद बोलते हैं।
Welcome to hulladmedia दोस्तों, 4 जून और फिर नई सरकार या फिर मोदी की हैट्रिक। अब मतगणना के लिए 10 दिन से भी कम का समय रह गया है, तो वहीं तमाम पार्टियां आखिरी चरण के मतदान के लिए जान झोंक रखा है। छठे चरण के मतदान ने भी बहुत कुछ साफ किया है कि आखिर लोगों के बीच मुद्दा क्या है। बेरोजगारी, महंगाई पर तो छोड़िए, मोदी जी विपक्ष के लिए मुजरा जैसे शब्दों का उपयोग करने पर उतर आए हैं, जिसको लेकर सियासी बवाल खड़ा हो चुका है। लोगों के बीच क्या है असल मुद्दा, एंकर के सवालों पर वरिष्ठ पत्रकार Ashutosh समेत अलग अलग प्रवक्ता के बीच देखिए ये विस्फोटक डिबेट।
किस तरह की परिस्थिति देख रहे हैं सबसे बड़ा मुद्दा छठवें चरण के लिए?
नहीं, मुझे लगता है कि जो पुराने मुद्दे थे आज भी वही मुद्दे हैं और जो दो तीन जो सबसे बड़े मुद्दे हैं जो हर सर्वे में लगातार निकलकर सामने आ रहे हैं, उसमें बेरोजगारी नंबर 1 है, महंगाई नंबर 2 है, भ्रष्टाचार नंबर 3 है। और जब आप इन पर अगर आप आकलन करने की कोशिश करिए तो आपको बिल्कुल साफ पता चलता है कि इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी को पिछले 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी झेलनी पड़ रही है और इन सवालों से कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी बचती हुई दिखाई पड़ती है।
वाह मोदी जी वाह।
प्रधानमंत्री जी ने दो बड़े अच्छे बयान दिए। पहला बयान उन्होंने दिया कि भाई मैं तो मुसलमानों की बात नहीं करता हूं और अगर करूंगा तो सार्वजनिक रूप से जीवन जीने के योग्य नहीं रहूंगा। अभी 2 दिन पहले उन्होंने फिर बयान दिया, इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा कि मैं तो विपक्ष को साथ लेकर चलना चाहता। अब ये दोनों बातें इतनी विरोधाभासी हैं कि क्या इन बातों पर लोग यकीन करेंगे? मुझे तो नहीं लगता इन बातों पर कोई यकीन करने वाली बात है। लेकिन फिर भी मैं कहता हूं कि ये जो छठा फेज है ये बिल्कुल पहले फेज की तरीके से है, क्योंकि पहले फेज में भी 8 में से 5 सीटें विपक्ष के पास थी, छठे फेज में भी 14 में से 5 सीटें जो है तो विपक्ष के पास थी। यानी ये फेज भी भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल है और जैसे जैसे पहले फेज से छठे फेज तक स्थिति बदलती जा रही है, वैसे वैसे उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के लिए भारी होता जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी संघर्ष करती हुई दिखाई पड़ रही है।
क्या बात कर रहे हो आप?
आज की तारीख में ये डिबेट खत्म है कि क्या भारतीय जनता पार्टी 400 सीट लेकर आ रही है। असली डिबेट इसी बात को लेकर ही है, क्या वो 272 का आंकड़ा लेकर आ पाती है या नहीं आ पाती।
अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में कहा है कि देखिए जो एजेंडा हमने देश को दिया उसी पर विपक्ष चलने लगा। इसका भी जवाब जल्दी से। हमने कहा 400 पार, तो विपक्षी गठबंधन लगातार बात करने लगे कि 400 आएंगी, 399 आएंगी, 398 आएंगी या क्या।
नहीं
वो ये बताना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी देश का एजेंडा तय करते हैं जिस पर विपक्ष के लोग आगे बढ़ रहे हैं
तेरा तो गेम बजाना पड़े।
और उसी के आधार पर वो अपनी जीत का दावा भी कर रहे हैं।
चित्रा जी, मैं आपसे माफी चाहता हूं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी की इस चुनाव की सबसे बड़ी सफलता यह है कि कोई भी राष्ट्रीय आख्यान वो तैयार नहीं कर पाए। आप 2014 का चुनाव देखिए, जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी ने अपने आप को एक राष्ट्रीय फलक पर पेश किया था और पूरी पूरी डिबेट उनके इर्द गिर्द थी। 2019 को देखिए, जिस तरीके से नेशनलिज्म के मसले को खड़ा किया, पाकिस्तान को घुस के मारने वाली बात की थी, इस बार वो लगातार लड़खड़ाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इनफैक्ट कि ये जो 400 पार वाली जो बात है, ये पहले फेज के बाद से भारतीय जनता पार्टी ने बोलना बंद कर दिया था, क्योंकि उनको लग रहा था कि इस पर जो है दलित तबका और वंचित तबका है वो कहीं ना कहीं bjp से नाराज होता हुआ या उनसे छिटकता हुआ दिखाई पड़ता है। अब जब विपक्ष ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी 150 सीट पाएगी, 180 सीट पाएगी, 200 सीट पाएगी, तो इनको लगा कहीं ये बात जनता के मन में बैठ ना जाए, तो फिर से उन्होंने 400 की बात करनी शुरू कर दी
हाँ
नहीं नहीं नहीं, सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है।
ताकि वो भी कॉन्फिडेंट दिखाए। मुझे लगता है कि ये इनकी कमजोरी है, लेकिन 4 जून को ही पता चलेगा सरकार किसकी बनेगी नहीं।
ठीक है, हाँ सुधांशु जी, 486 में से क्या है स्थिति? सहयोगी दल तो कुछ ज्यादा ही उछाल मार रहे हैं।
वाह दीदी।
देखिए, आपके इस पैनल में बैठे हुए दो व्यक्तियों के माध्यम से मैं अपना उदाहरण देकर अपनी बात कहना चाहूंगा। 2014 में एक अंतर क्या था, आपके साथ Ashutosh जी भी थे, वो अलग हो गए, प्रशांत भूषण, शांति भूषण, किरण बेदी, कुमार विश्वास अलग हो गए, और साथ में कौन आ गए? लालू प्रसाद यादव जी, डीएमके आ गई, सपा आ गई और झारखंड मुक्ति मोर्चा आ गया। और दूसरा संख्या कितनी आएगी, तो मैं विनम्रता से कहता हूं, अभी तो Ashutosh जी हमारे अन्य विपक्षी लोग बहुत बोल रहे थे, 2014 में कितनों ने हमें 272 दिया था, जाके देख लीजिए, कोई सर्वे देता हो। 2019 में कितनों ने हमें 282 दिया था, 272 नहीं दे रहे थे साहब।
सर अभी का जल्दी से बता दीजिए। हाँ ठीक है,
एग्जिट पोल निकला था आपके इस पैनल पे, प्रदीप गुप्ता जी बैठे हुए हैं, इन्होंने 303 दिया था, तो इनको इतनी आलोचना की गई थी कि जिस दिन चुनाव परिणाम आया, मुझे याद है वो भावुक हो गए थे।
हाँ अभी क्या है? हाँ मुझे एक बड़ी खबर के लिए जाना है जल्दी से सुधांशु जी।
भावुक हो गए थे क्योंकि उन्होंने कहा था कि मेरे ऊपर आरोप लगाया गया था कि मैंने एग्जिट पोल मैनिपुलेट करने के लिए दिया है, पर वो हकीकत थी।
हाँ प्रदीप जी
इसलिए अभी 4 जून तक चांदनी, फिर अंधेरी रात इनकी।
आ रही हूँ Ashutosh. अरे कौन सा मुद्दा है जिसके आधार पर समाजवादी पार्टी अपना दम दिखा रही है आज? Ashutosh जी।
नहीं चित्रा जी, देखिए, मुद्दा तो पहले पहले दिन से ही डिसाइडेड था कि भारतीय जनता पार्टी ने कितनी भी कोशिश करी मुद्दे को टहलाने के लिए, कभी राम मंदिर पे लेके गए, कभी मंगलसूत्र पे लेके गए, लेकिन इस देश की जनता ने बहुत ही साइलेंटली और बहुत ही अच्छा चुनाव पहले चरण से लड़ा है। और मैं मानता हूं कि मुद्दा इस समय इस देश के नौजवानों का है, उनकी बेरोजगारी का है, बढ़ती हुई महंगाई का है। और अब तक के इतिहास में सबसे अच्छा चुनाव ये चल रहा है कि मुद्दे आधारित चुनाव चल रहे हैं। इस बार जनता कुछ नहीं सुन रही है। आप मंगलसूत्र बोलिए, आज तो कहीं हमने सुना कि प्रधानमंत्री ने मुजरे उजरे की बात भी शुरू कर दी है। मतलब प्रधानमंत्री की लगातार गिरती हुई जो भाषा शैली है वो खुद बता रही है कि किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी में दहशत फैली हुई है कि सबकी भाषा बदल गई है। अभी मैं सुन रहा था भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता बता रहे थे कि पहली बार ऐसा हुआ है congress खुद को वोट नहीं कर रही। मतलब गजब हास्यास्पद है।
अरे जनता पार्टी बनी थी, मोरारजी देसाई congress पार्टी छोड़ के जनता पार्टी में आए थे, तो क्या congress ने कहा कि पहली बार ऐसा हुआ है कि मोरारजी भाई ने congress को वोट नहीं दिया है? अरे प्रधानमंत्री बन गए। अरे क्या तर्क आप लोग बोलने लगते हो, टीवी पे कुछ भी बोलना है। लेकिन पहली बार जनता ने आपको समझाया है कि मुद्दों पर रह के अगर आप चुनाव लड़ेंगे तो हम किस प्रकार से सत्ता उखाड़ेंगे, वो आपको दिखा रहे हैं। हम पिछली बार पहले भी 5 सीटों में आजमगढ़, अंबेडकर नगर, श्रावस्ती, लालगंज और जौनपुर इनको हरा चुके थे, और इस बार लगभग लगभग उन सीटों के अलावा 3 सीटें और ऐसी हैं जहां पे भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो रहा है।
सपा को लेकर एक ही आई थी ना आशुतोष वर्मा जी, जो 5 आप गिना रहे हैं, 4 तो बीएसपी को चली गई थी और फिर 4 दिन के बाद उन्होंने अलग कर लिया अपने आप को।
प्रशासन पूरी कोशिश कर रहा है।
कैसे समझाएंगे लोगों के बीच में आशुतोष जी?
चित्रा जी, उसमें भी सपा का नहीं, बिल्कुल समझने वाली बात है।
हाँ, सपा के पास तो आजमगढ़ की ही सीट थी ना एक।
अरे चित्रा जी देखिए, ऐसी बात होती है ना कि सपा के वोटर भी तो वहीं पे वोट करेंगे जहां पे गठबंधन होगा। ऐसा थोड़ी है कि अपना दल का गठबंधन में खाली अपना दल का वोटर होता है और भाजपा का होता नहीं है। ये कौन सा तर्क आपने दिया है?
अरे फिर वो छोड़कर चली गई ना 4 दिन के बाद आशुतोष जी, इस वजह से तर्क बताना पड़ता है।
हमने भारतीय जनता पार्टी को हराया है। हमारे वोटर देखिए जनता ना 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 नहीं नहीं नहीं
एक साथ 5 सालों तक आप लोगों ने संघर्ष नहीं किया ना जनता के मुद्दे पर।
कुछ भी।
वो जैसे ही रिजल्ट आया मायावती जी ने समाजवादी पार्टी को छोड़ दिया।
नहीं चित्रा जी, ये आपका तर्क हो सकता है, ये आपका तर्क हो सकता है।
ये तर्क नहीं है, सच्चाई है। अरे ये सच्चाई है आशुतोष जी।
मैं सच्चाई बता रहा हूं, इस बार जनता इस बात को देख ही नहीं रही है।
हाँ
देखिए, इस देश में जब भी सरकारें गिरती हैं वो कभी कहीं ना कहीं जो सिटिंग एंटी इनकम्बेंसी है उसके खिलाफ होती है, चाहे वो मनमोहन सिंह की 10 साल की सरकार गिरी हो और चाहे ये गिरने जा रही है।
ठीक है,
जनता ने ये ठान लिया है कि इनको कुर्सी पर नहीं आने देना है।
हाँ ठीक है।
जिस प्रकार से इन्होंने पिछले 10 साल देश की स्थिति करी है और जिस प्रकार से इन्होंने उस पर ठहाका लगाया है, चाहे आज नोटबंदी की बात नहीं करते हैं, आज क्यों नहीं नोटबंदी की बात करते हैं? और आप तो खुद बोलते हैं कि टेम्पो से काला धन आ रहा है। अरे जब काला धन आपने खत्म कर दिया तो कहां से आ गया काला धन? आप क्यों नहीं मणिपुर की बात करते हैं, महिला अस्मिता की बात नहीं करते हैं, आप बेरोजगारी की बात नहीं करते हैं, 2 करोड़ हर साल नौकरियों की बात नहीं करते हैं, लेकिन आप मंगलसूत्र की बात करते हैं।
मैं जवाब ले लेती हूं अब।
कुछ समझे दया?
जिसके खिलाफ चुनाव लड़कर आप लोग सत्ता में आए, अपने अस्तित्व को मजबूत किया, जब उसी को लेकर चुनावी मैदान में जाएंगे तो आपको लग रहा है कि दिल्ली की जनता ने आपके पक्ष में मतदान किया होगा? कौन से मुद्दे रहे जिसके आधार पर आप इस बात का दावा करेंगे? जैस्मिन जी।
सुधांशु जी की बात सुनकर मुझे ये लग रहा है कि जितनी पीड़ा भारतीय जनता पार्टी को india गठबंधन बनने से थी एक साल पहले, वो उतनी पीड़ा आज भी बरकरार है। चुनाव जब खत्म होने जा रहे हैं, छठा फेज खत्म होने जा रहा है, पिछले 2 महीने उठा के देख लीजिए सुधांशु जी या उनके सबसे बड़े नेता नरेंद्र मोदी जी के सारे भाषणों का, केवल और केवल india अलायंस क्यों बना, ये पार्टी इस पार्टी के साथ कैसे हाथ मिला रही है, ये अपने काम आज तक भी नहीं गिना पा रहे हैं। लोगों को उम्मीद थी कि महंगाई, बेरोजगारी, चाइना जो हमारी जमीन कब्जा के बैठा है, इन मुद्दों पर बात करेंगे सुधांशु जी, इन मुद्दों पर बात करेंगे मोदी जी। लेकिन इनकी मानसिकता देख लीजिए, इनको लगता है कि नहीं, अरे congress और आम आदमी पार्टी साथ में कैसे आ गई, अभी तो हमारा सुपड़ा साफ हो जाएगा।
देश की बात नहीं कर रहा हूं, दुनिया में पहली बार हो रहा है कि चुना हुआ मुख्यमंत्री को आपने एक फर्जी केस डाला और जेल में डाल दिया। अब तक तो इन्वेस्टिगेशन खत्म नहीं हुई है, अब तक मुकदमा शुरू नहीं हुआ है। तो ये जो पूरी तानाशाही का माहौल है उसके अगेंस्ट आपने कहा कि मुद्दे क्या रहेंगे। मुद्दा, सबसे बड़ा मुद्दा है कि तानाशाही का जो कहर मंडरा रहा है इस देश के ऊपर और खास करके दिल्ली के ऊपर, जहां पे मोदी जी ने एक्सेप्ट कर लिया है कि देखिए मैं केजरीवाल जी को चुनाव में तो नहीं हरा सकता, अब फर्जी मुकदमे डालो, जांच वांच होती रहेगी, 10 साल जेल में सड़े, लेकिन मैं केजरीवाल जी को बाहर नहीं आने दूंगा। वो।
तो साथियों, पहले चरण से लेकर छठे चरण तक अपने अपने रैलियों में भाषाई मर्यादाओं को नेताओं ने खूब सीमा लांघा। यहां तक कि देश के प्रधानमंत्री भी जमकर विवादित बयान दे डाले, जिस पर विपक्ष ने पीएम पद की गरिमा को बदनाम करने का भी आरोप लगाया। मुसलमान मंगलसूत्र, मटन, मुजरा पर पीएम ने जो कहा उस पर सियासी पारा रुकने का नाम नहीं ले रहा है। 4 जून को आने में अब समय ज्यादा दूर नहीं। आपका विश्लेषण क्या कहता है, किसकी बनेगी सरकार? कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।